हेलो दोस्तों, your welcome to our YouTube channel Gopal Sharma show. जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, BA programme के फर्स्ट सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम है दोस्तों, Political Science के introduction to Political Theory का, ये 16 तारीख को हो रहा है। अब इस video mein दोस्तों जानेंगे कि previous year में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं और ऐसे कौन-कौन से Important topics हैं जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, जिसमें से क्वेश्चन ज़रूर बनता है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको video का जो अपडेट है, नोटिफिकेशन, वो आपको मिलता रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये SOL की साइट से डाउनलोड किया गया पूरा सिलेबस यहाँ पे आप देख सकते हैं। यूनिट 1 है दोस्तों, जो कि पूछा गया इसमें what is political theory and what is the relevance. तो इसमें दोस्तों आपका जो पहला क्वेश्चन है, जो पहला यूनिट है, ये इसी यूनिट में से बनता है पहला क्वेश्चन कि आपका जो पॉलिटिकल थियरी है, जो राजनीतिक विज्ञान है, इससे आप क्या समझते हैं, इसकी विशेषता क्या है, इसकी परिभाषा क्या है। पहला क्वेश्चन यही बनता है, आपको अभी दिखा दिया जाएगा। previous year का question paper है, किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों concept liberty, equality, justice and rights. इसमें से भी दोस्तों क्वेश्चन जरूर बनता है कि जो स्वतंत्रता है, समानता है, इन दोनों में अंतर क्या है, दोनों किस तरह से जुड़े रहते हैं। इसके अलावा इन दोनों में जो भी बहस होती है, जो इनको आलोचनाएं होती हैं कि स्वतंत्रता ना हो तो समानता किस तरह से मिलती है, या समानता ना हो तो स्वतंत्रता कैसे मिलती है, हर एक चीज़ के बारे में इस यूनिट में आप पढ़ेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थर्ड यूनिट है दोस्तों डिबेट्स ऑन पॉलिटिकल थियरी, जिसमें दोस्तों आपका protective discrimination and principle of fairness है, the public versus private debate है, जिसमें आपका feminist perspective, censorship and its limit है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका जो यूनिट फर्स्ट सेकंड है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इनको आप जरूर पढ़ के जाइएगा। अब यहाँ पे आप question paper को देख सकते हैं, question paper मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं previous year का NEP बेस का ही फर्स्ट ईयर का question paper है दोस्तों, फर्स्ट सेमेस्टर का introduction to Political Theory का, जो कि BA programme का है। टोटल यहाँ पे 90 मार्क्स का रहने वाला है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें से आपको किसी भी 5 क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करना, टोटल आपको 10 क्वेश्चंस दिए हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, राजनीतिक शब्द से आप क्या समझते हैं, राजनीतिक सिद्धांत के विभिन्न प्रकार क्या हैं, इसकी चर्चा कीजिए। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों कि राज्य किन शर्तों पर व्यक्ति की स्वतंत्रता क्षेत्र का हस्तक्षेप कर सकता है और नहीं कर सकता, इसके बारे में बताना है। जटिल समानता क्या है, बहुत बहुल समाज में किस तरह से काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हो question number 4, question number 5 दोस्तों, अधिकारों की 3 पीढ़ियों के विकास पर एक निबंध लिखिए, अपने उत्तर पर विवरण देना है। क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जो कि 7 है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपका समानता के बारे में पूछा जा रहा है, जो समानता है या जो स्वतंत्रता है, इसको ज़रूर पढ़ के जाइएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं question number 8, question number 9, question number जो 10 है दोस्तों, इसमें आपको 4 टॉपिक दिए गए हैं। इन चारों टॉपिक्स में से किसी दो टॉपिक को आपको एक्सप्लेन करना होता है। ये जो पूरा question paper ये आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे देखने को मिल जाएगा, तो टेलीग्राम ग्रुप को जो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपका जो प्री पेपर ये 16 दिसंबर को है, तो कहीं ना कहीं आपको आइडिया होना चाहिए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।